दोस्तों, 13 जुलाई 2022 को वीडियो बनाकर हमने आपको बताया था कि गोल्ड और सिल्वर के अंदर अभी आने वाले दिनों में बाउंस बैक आना चाहिए। इंडिया के अंदर हमने आपको बताया था उनचास हज़ार सात सौ से अड़तालीस हज़ार सात सौ का एरिया बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट है और गोल्ड अगर यहाँ पर आता है तो गोल्ड के अंदर खरीदारी करनी चाहिए। उसी तरह से 16 जुलाई 2022 के वीडियो में फिर से एक बार हमने आपको बताया उनचास हज़ार सात सौ से उनचास हज़ार तीन सौ का एरिया गोल्ड के लिए एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट है और गोल्ड अगर यहाँ पर आता है तो आप गोल्ड के अंदर ज़रूर ख़रीदारी करें। आप देख सकते हो गोल्ड ने ये गिरावट में लो बनाया है उनचास हज़ार सात सौ का और वहाँ से गोल्ड के अंदर अब तक साढ़े तीन परसेंट की एक बहुत ही अच्छी रैली बन चुकी है। इंटरनेशनल मार्केट में हमने आपको बताया था एक हज़ार छः सौ तिहत्तर डॉलर से एक हज़ार छः सौ नब्बे डॉलर का एरिया बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट है गोल्ड के लिए, क्योंकि यहीं पर गोल्ड का महत्वपूर्ण सपोर्ट आता है। उसी तरह से 200 वीक का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आता है, इसीलिए हम आपको गोल्ड के अंदर खरीदारी के बारे में बता रहे थे। आप देख सकते हो इंटरनेशनल मार्केट में गोल्ड में साढ़े चार परसेंट की एक बहुत ही अच्छी रैली बन चुकी है। उसी तरह से सिल्वर के बारे में हमने आपको बताया था 18 से 18.50 डॉलर का एरिया एक अच्छा सपोर्ट है और यहाँ से सिल्वर के अंदर बाउंस बैक आ सकता है। आप देख सकते हो इंडिया में भी सिल्वर में एक अच्छा बाउंस बैक आया है। दोस्तों, हमने आपको सिल्वर के बारे में क्लियरली कहा था सिल्वर से थोड़ा दूर रहना ही अच्छा है, लेकिन अगर गोल्ड के अंदर बाउंस बैक आता है तो वो सिल्वर को भी ऊपर लेके आएगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हो कितनी अच्छी जानकारी हम आपको हमारे वीडियो से लगातार देते रहते हैं। हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपको वीडियो देखने के बाद पसंद आता है और उससे थोड़ा भी फ़ायदा होता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। उसी तरह से ये वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करें ताकि ये जानकारी उनको भी पता चल सके। चलो अब पता करते हैं कि आने वाले दिनों में गोल्ड और सिल्वर के अंदर क्या हो सकता है। 23 जुलाई 2022 के वीडियो में हमने आपको बताया था कि हमें लगता है कि डॉलर इंडेक्स टॉप आउट हो रहा है और उसके मुख्य कारण भी हमने आपको वीडियो में समझाए थे। जैसे कि हमने आपको बताया था यूरो जो यूरोप की करेंसी है उसका डॉलर इंडेक्स के अंदर 57 परसेंट का बहुत बड़ा वेटेज यानी कि वज़न है और European central bank interest rate को नहीं बढ़ा रहे थे, इसीलिए यूरो कमज़ोर हो रहा था और उसी वजह से डॉलर इंडेक्स के अंदर ये तेज़ी बन रही थी। लेकिन 21 जुलाई 2022 को यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने इंटरेस्ट रेट को 50 बेसिस पॉइंट से बढ़ाया और वहाँ से ही डॉलर इंडेक्स के अंदर कमज़ोरी की शुरुआत हुई।
यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने यह भी कहा कि जब तक इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आता, वो इंटरेस्ट रेट को बढ़ाते रहेंगे, जो कि यूरो के लिए पॉजिटिव है। तो ये डायरेक्टली डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव हो गया। उसी तरह से वही वीडियो के अंदर हमने आपको जुलाई महीने का अमेरिका का पीएमआई डेटा भी दिखाया, जो 47 पर आया था। हमने आपको वीडियो में क्लियरली बताया था कि अगर पीएमआई डेटा 50 से कम रहता है तो वो ये बताता है कि इकोनॉमिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है। और जुलाई महीने का अमेरिका का पीएमआई डेटा 47 पर था, यानी कि ये भी एक डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव खबर है। उसी तरह से दोस्तों आज अमेरिका का जीडीपी डेटा आया है। फोरकास्ट के अंदर यानी कि एनालिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये 0.5 परसेंट रहेगा, लेकिन आप देख सकते हो एक्चुअल में ये माइनस ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंट आया है, जो कि फिर से एक डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव खबर है। 27 जुलाई 2022 को यानी कि कल फेडरल रिजर्व जो कि अमेरिका की सेंट्रल बैंक है उनकी मीटिंग ख़त्म हुई और ये मीटिंग के अंदर इंटरेस्ट रेट को 75 बेसिस पॉइंट से बढ़ाया गया। अभी अमेरिका का इंटरेस्ट रेट खड़ा है 2.5 परसेंट पे और उनके चेयरमैन ने ये कहा कि दिसंबर 2022 तक ये इंटरेस्ट रेट वो 3.50 परसेंट पर लेके जाएंगे, यानी कि अभी भी 100 बेसिस पॉइंट का इंटरेस्ट रेट बढ़ना बाकी है। लेकिन दोस्तों अभी भी तीन मीटिंग्स ये साल के अंदर होंगी, यानी कि आने वाले मीटिंग्स के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा 50 बेसिस पॉइंट का एक हाइक आ सकता है और बचे हुए दो मीटिंग्स के अंदर 25 बेसिस पॉइंट और 25 बेसिस पॉइंट का इंटरेस्ट रेट हाइक होगा, जो कि बहुत ही पॉजिटिव है गोल्ड और सिल्वर के लिए और निगेटिव है डॉलर इंडेक्स के लिए। डॉलर इंडेक्स ने चार घंटे के चार्ट के ऊपर एक राइजिंग चैनल से ब्रेकडाउन दिया है और डॉलर इंडेक्स अभी एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर कंसोलिडेट हो रहा है। तो डॉलर इंडेक्स जैसे ही ये रेक्टेंगल पैटर्न से ब्रेकडाउन देता है, जो कि हमें लगता है कि आने वाले दिनों में देगा, डॉलर इंडेक्स में यहाँ से गिरावट और बढ़ेगी। डॉलर इंडेक्स उसके डेली चार्ट के ऊपर उसके 20 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर सपोर्ट ले रहा है। तो ये जैसे ही 20 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के नीचे बंद होता है, उसका अगला टारगेट 50 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होगा। आने वाले दिनों में हमें लगता है गोल्ड के अंदर तेज़ी एक हज़ार सात सौ सतासी डॉलर तक बढ़ सकती है। गोल्ड के लिए आज भी एक हज़ार छः सौ तिहत्तर डॉलर से एक हज़ार छः सौ नब्बे डॉलर का एरिया बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट है। गोल्ड के लिए एक बार एक हज़ार सात सौ सतासी ये रेजिस्टेंस का काम कर सकता है और गोल्ड जैसे ही इसके ऊपर बंद होता है, गोल्ड के अंदर हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन और फॉलिंग चैनल से ब्रेकआउट आएगा, जो गोल्ड को यहाँ से और ऊपर लेके जा सकता है।
इंडिया के अंदर गोल्ड के लिए उनचास हज़ार तीन सौ से उनचास हज़ार सात सौ ये महत्वपूर्ण सपोर्ट है और गोल्ड जब तक इसके ऊपर है, हमें लगता है कि आने वाले दिनों में गोल्ड के अंदर तेज़ी और बढ़ेगी। सिल्वर के लिए इंटरनेशनल मार्केट में 18 से 18.50 डॉलर का एरिया अभी भी महत्वपूर्ण सपोर्ट है और जब तक सिल्वर इसे नहीं तोड़ता, सिल्वर के अंदर यहाँ से तेज़ी 20.7 डॉलर तक बढ़ सकती है। 20.7 डॉलर ये सिल्वर के लिए एक अच्छा रेजिस्टेंस एरिया है और इसके ऊपर टिकने पर सिल्वर में तेज़ी और बढ़ेगी। इंडिया के अंदर सिल्वर में हमें लगता है अट्ठावन हज़ार सात सौ अस्सी रुपये तक तेज़ी बढ़ सकती है और अगर सिल्वर अट्ठावन हज़ार सात सौ अस्सी के ऊपर टिकता है तो ये तेज़ी वहाँ से और बढ़ेगी। तो दोस्तों, ये वीडियो का सारांश ये है कि डॉलर इंडेक्स के टॉपिंग आउट के संकेत क्लियरली आ रहे हैं। तो आने वाले समय में ये गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। लेकिन दोस्तों, हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं कि गोल्ड और सिल्वर के अंदर यहाँ से बहुत बड़ी तेज़ी तुरंत बनेगी, लेकिन हमें लगता है कि आने वाले महीने गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही अच्छे होने चाहिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.